प्रेदितों के कामों का वर्णन छट्वा अध्याय छोड़कर खिलाने पिलानी की सेवा में रहें इसलिए हे भाईयो अपने में से साथ सुनाम पुरुषों को जो पवित्र आत्मा और बुद्धी से परिपूर्ण हों चुनलो कि हम उन्हें इस काम पर ठहरा दें परंतु हम तो प्रार्तना में और वचन की सेवा में लगे रहे यह बात सारी मंडली को अच्छी लगी और उन्होंने स्तिफनुस नाम एक पुरुष को जो विश्वास और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण था और फिलिपुस और प्रुखुरुस और निकानोर और तीमोन और परमिनास और अन्ताकी बाला निकुलाउस को जो यहुदी म में आ गया था चुन लिया और इन्हें प्रेरतों के सामने खड़ा किया और उन्होंने प्रार्थना करके उन पर हाथ रखे और परमेशर का वच्छन फैलता गया और यह रिशलेम में चेलों की गिंती बहुत बढ़ती गई और याजिकों का एक बड़ा समाज इस मत के आध स्थिफनुस अनुग्रह और सामत से परिपूर्ण होकर लोगों में बड़े बड़े अद्भुत काम और चिन्ह दिखाया करता था तब उस आराध नालाय में से जो लिबिर्तीनों की कहलाती थी और कुरेनी और सिकंदरिया और किली किया और एशिया के लोगों में से कई ए एक उठकर स्थिफनुस से वाद विवात करने लगे परंतु उस ग्यान और उस आत्मा का जिस से वह बातें करता था वे सामना न कर सके इस पर उन्होंने कई लोगों को भारा जो कहने लगे कि हमने इसको मूसा और परमेशर के विरोध में निंदा की बातें कहते सुना हैं और लोगों और प्राचीनों और शास्त्रियों को भड़का कर चढ़ा आए और उसे पकड़कर महा सभा में ले आए और जूटे गवाँ खड़े किये जिन्होंने कहा कि यह मनुश इस पवित्र स्थान और विवस्था के विरोध में बोलना नहीं छोड़ता क्योंकि हमने उसे यह कहते सुना है कि यही इश्यू नासरी इस जगह को ढ़ा देगा और उन रीतों को बदल डालेगा जो मूसा ने हमें सौपी हैं तब सब लोगों ने जो सभा में बैटे थे उसकी और ताक कर उसका मुखडा स्वर्ग दूत कासा देखा